Hello students, welcome back to COS logs. आज का हमारा टॉपिक है quantum numbers. Atomic structure chapter का ये टॉपिक है एंड chemistry का again one of the important topic है ये। एंड quantum numbers क्या होते हैं, कैसे इनको हमने मतलब डिज़ाइन किया है, इलेक्ट्रॉन्स की लोकेशन को बताने में कैसे हेल्प करते हैं, ये सारी चीज़ें हम समझने वाले हैं। बट उसके पहले हम एक atom के basic स्ट्रक्चर से स्टार्ट करते हैं कि atom का एक basic अरेंजमेंट कैसा होता है। जैसा कि हमें पता है कि एटम्स नेकेड आई से हम लोग व्यू नहीं कर सकते हैं, बहुत ही छोटी एंटिटी होती है, बहुत ही छोटी सी चीज़ होती है एक atom या एक स्मॉलेस्ट यूनिट होती है। बट फिर भी हमें इसका एक basic आइडिया है माइक्रोस्कोपिक लेवल से, तो हम उसको आज थोड़ा सा पहले डिस्कस करते हैं और ये देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, फिर उसको और अच्छे से टेक्निकली लोकेट करेंगे। सो, सबसे पहले एक atom के पार्टिकल्स क्या-क्या हैं। एक atom के सब एटॉमिक पार्टिकल्स मतलब कि atom के फर्दर डिवीजन अगर हम देखें तो किन पार्टिकल्स में है वो। सो, जैसा कि ये तो हमें पता होता है, proton, neutron and electron. So ये तीन पार्टिकल्स हैं जिसमें atom का फर्दर डिवीजन होता है, जिनको हम लोग सब एटॉमिक पार्टिकल्स भी बोलते हैं। सो, अब हम एक atom के स्ट्रक्चर में मतलब माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर में इस चीज़ का एक अंदाज़ा ले लेते हैं कि ये जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं इनके कहाँ कहाँ मिलने की प्रोबेबिलिटी है, मतलब ये हमें कहाँ मिलेंगे इस स्ट्रक्चर में। सो, हम ये एक सिंपल atom का स्ट्रक्चर कंसिडर कर लेते हैं, जिसमें मैंने ये जो डार्क लाइन बनाई है ये वाला रीजन छोटा सा एक न्यूक्लियस का रीजन होता है, एंड जो न्यूक्लियस का रीजन है वहां पे हमें प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन मिलते हैं। सो, एक atom के रफ स्ट्रक्चर में अगर हम देखें तो सबसे अंदर का जो कोर पार्ट है that is nucleus, वहां पे प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन मिलते हैं। Then इसके बाहर की जो स्पेस होती है उसको हम लोग ऑर्बिटल कह सकते हैं, और ये जो स्पेस है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन के मिलने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है। सो, जैसे हम ये इमेजिन कर सकते हैं ये बाहर का पूरा स्पेस है, सपोज कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। सो ये हमारे क्या हो गए, इलेक्ट्रॉन्स हो गए। नाउ अब ये तो हो गया हमारा एक रफ स्ट्रक्चर एक atom का, बट अब हमें ये देखना होगा कि इसमें quantum number हमारी हेल्प कैसे करते हैं, मतलब उनकी हेल्प से हम कैसे एक इलेक्ट्रॉन की पोजीशन को परफेक्टली लोकेट कर पाते हैं। सो अब हमें वो समझना होगा। सो, सबसे पहली चीज तो quantum number कुछ चार नंबर्स का एक सेट है।
जो हर इलेक्ट्रॉन को असाइन होता है। मतलब अगर हम मान लीजिए सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, एक सिंगल इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, तो इसको चार quantum number असाइंड होंगे। ओके, अब वो क्या है उनको हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, बट ये चार quantum numbers की जो वैल्यू होगी एक इलेक्ट्रॉन की, उसकी हेल्प से हम एक इलेक्ट्रॉन को लोकेट करेंगे। तो अब हम इसी चीज़ को एक अच्छे से एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। सपोज हम अपने हाउस का एड्रेस हमें लोकेट करना है। ओके, सो एक हाउस के एड्रेस को लोकेट करने के लिए वी नीड फोर पैरामीटर्स। एक अगर हम रफली बात करें तो हमको चार पैरामीटर्स की ज़रूरत है। जैसा कि अभी हमने बात किया कि एक सिंगल इलेक्ट्रॉन के लिए हमें चार quantum number की ज़रूरत है, ठीक है। तो वैसे ही हम इसको एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि एक हाउस का जो एड्रेस है तो उसके लिए हमें क्या-क्या पैरामीटर्स की ज़रूरत होगी। सबसे पहले तो country, then city, then colony कि क्या कॉलोनी का नेम है, then your house number. Okay, so एक पर्टिकुलर हाउस को लोकेट करने के लिए we need four parameters. In the same manner एक इलेक्ट्रॉन को एक atom में लोकेट करने के लिए we need four numbers, four parameters, जिनको हमने क्या कहा है, quantum numbers. Now इन फोर quantum numbers के क्या नेम्स हैं वो हम लोग आगे जैसे जैसे उसको इंट्रोड्यूस करेंगे तो डिस्कस करेंगे, अभी से प्रेशर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, सो अब इसमें एक और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ हम देख लेते हैं कि जैसे सपोज हम ये बोलते हैं कि हम दो डिफरेंट हाउसेस को कंसिडर कर रहे हैं। सपोज ये एक हाउस है हाउस नंबर वन और ये एक हाउस है हाउस नंबर टू। अब ये जो दो हमारे डिफरेंट हाउसेस हैं, अब हम इनके मान लीजिए कि ये निकालने गए हैं चार पैरामीटर्स की वैल्यू, मतलब हमें इनको लोकेट करना है तो हमने इनको चार चार नंबर असाइन करना है। सो अब मेरा एक कॉमन सेंस का क्वेश्चन आता है कि क्या ये चारों नंबर्स इन दोनों हाउसेस के लिए सेम हो सकते हैं क्या? मतलब इसको मैं एक सेट ऑफ फोर नंबर्स दूंगा और इसको सेट ऑफ फोर नंबर्स दूंगा, नंबर्स और what you call these names, तो ये चार दूंगा। तो क्या ये एकदम चारों सेम हो सकते हैं? तो इसका आंसर है नो, क्योंकि अगर हम दो डिफरेंट हाउसेस कंसिडर किए हैं तो वो उनमें कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा ही, या तो वो अलग-अलग कॉलोनी के हाउसेस हैं, मे बी अलग-अलग सिटी के हैं, या फिर अगर ये दोनों पैरामीटर्स मान लीजिए सेम हो भी गए तो उनका हाउस नंबर डिफरेंट हो जाएगा। सो, ऐसे ही atomic structure में हमारे पास एक सिंपल सा एक प्रिंसिपल है That is Pauli's exclusion principle. Now Pauli's exclusion principle क्या कहता है कि कोई भी अगर आप इलेक्ट्रॉन ले रहे हैं, मतलब दो डिफरेंट इलेक्ट्रॉन्स अगर आप कंसिडर करते हैं तो उनका you won't get all the four quantum number same. मतलब no two electrons can have all the four set of quantum numbers same. जैसा कि हमने इस एग्जाम्पल में भी समझ लिया कि अगर हम दो डिफरेंट डिफरेंट हाउसेस कंसिडर करते हैं तो वो कोई ना कोई पैरामीटर में डिफर कर ही जाएगा। वैसे ही दो डिफरेंट इलेक्ट्रॉन्स अगर हम कंसिडर करते हैं तो उसमें कोई ना कोई quantum number उन दोनों का डिफरेंट होगा ही होगा। सो, अब हम अपने एग्जाम्पल को साइमल्टेनियसली लेके चलेंगे एंड अब डिटेल डिस्कशन स्टार्ट करते हैं quantum numbers का। ओके, सो हमारा फर्स्ट जो सबसे मेन quantum number है that is principal quantum number. Now principal quantum number को हम लोग स्मॉल एन से डिनोट करते हैं एंड अगर टेक्निकली देखा जाए तो ये एक मेन एनर्जी लेवल बताता है कि हमारा इलेक्ट्रॉन जो atom में प्रेजेंट है तो उसका एक मेन एनर्जी लेवल क्या है। ठीक है, नाउ अब हम अपने एग्जाम्पल में देखें तो जैसे हमने हमारा फर्स्ट पैरामीटर क्या लिया था, कंट्री। अगर एक हाउस को लोकेट करने जा रहे थे तो हमारा फर्स्ट पैरामीटर था कंट्री। तो वैसे ही साइमल्टेनियसली हमारा चलेगा यहाँ पे एन, मतलब principal quantum number. Okay, now अब जो ये एन है इसकी वैल्यूज डिफर कर सकती हैं one two three four and so on. तो ये जो एनर्जी लेवल्स हैं इनको हम लोगों ने नेम दिया है के एल एम एन ऐसा। सो, ये जो हमारे एनर्जी लेवल्स होते हैं इनमें एक fixed number of electron accommodate हो पाएगा और वो वैल्यू डिफरेंट होती है, मतलब के एल एम सब में fixed number of electron accommodate होगा और वो डिफरेंट वैल्यू होगी। अब वो वैल्यू हमें कैसे मिलती है, उसका एक सिंपल सा हमारे पास रूल है, that is two N square. मतलब अगर आपको के शेल में पता लगाना है कि कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं तो सबसे पहला के ऐसा चलेगा, ये जो वैल्यूज हैं करस्पॉन्डिंग, तो के में हमारी एन की वैल्यू क्या है, वन है, तो टू इंटू वन का स्क्वायर दैट इज टू। तो मतलब के में कितने इलेक्ट्रॉन आ गए, दो इलेक्ट्रॉन्स आ गए। अब सपोज हमको ऐसे ही एल का पता लगाना है या एम का पता लगाना है तो हम क्या कर सकते हैं, जो इनकी रिस्पेक्टिव वैल्यूज हैं उनको वी कैन टेक। सो हमारा ये ऐसे करके आंसर्स आते जाएगा। सो आई होप आपको ये फर्स्ट quantum number, हमारा principal quantum number अच्छे से क्लियर हुआ होगा और जो हमारा एग्जाम्पल है उससे भी आप रिलेट कर पाए होंगे। जो इसमें आगे तीन बचे हुए quantum numbers हैं आने वाले वीडियोस में डिस्कस करेंगे। And if you have any doubt in this.
You can tell me. अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको ऐसे ही अमेजिंग कंटेंट मिलेंगे। And please share the video.